ये आकाशवाणी है। अब आप विमलेंदु पांडे से समाचार सुनिए। कुडनकुलम परमाणु संयंत्र एक माह के भीतर काम करने लगेगा। प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री वी नारायण स्वामी ने चेन्नई में पत्रकारों से कहा कि संयंत्र में यूरेनियम भरने का काम पूरा कर लिया गया है। रूस के सहयोग से निर्मित संयंत्र की पहली इकाई अगले दस दिन में पूरी तरह काम करने लायक हो जाएगी और अगले महीने इसमें बिजली का उत्पादन होने लगेगा। दूसरी इकाई अगले साल मार्च में चालू होगी। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में अब कुल अड़सठ सीटों के लिए 455 उम्मीदवार मैदान में हैं। मतदान अगले महीने की चार तारीख को होगा। कल नाम वापस लेने की अंतिम तिथि थी। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के कई बागी उम्मीदवारों ने अपने नाम वापस ले लिए हैं, लेकिन अब भी लगभग 30 सीटें ऐसी हैं जहां दोनों पार्टियों को बागी उम्मीदवारों का सामना करना पड़ेगा। असम सरकार ने प्रवासियों के बारे में श्वेत पत्र जारी किया है। गुवाहाटी में श्वेत पत्र जारी करते हुए मुख्यमंत्री तरुण गोगोई ने कहा कि सीमा पार से बिना किसी कागजात के असम में प्रवास की स्थिति इतनी चिंताजनक नहीं है जितनी पहले थी। श्वेत पत्र में कहा गया है कि असम में गैर कानूनी प्रवासियों का ठीक ठाक आंकड़ा देना मुश्किल है। गोगोई ने बताया कि 1985 से जुलाई 2012 के बीच विभिन्न ट्राइब्यूनलों ने ये संख्या इकसठ हजार सात सौ चौहत्तर बताई है। इसमें असम बांग्लादेश सीमा पार कर 1966 से 1971 के बीच और इसके बाद असम में आने वाले विदेशी भी शामिल हैं। मणिपुर में इम्फाल पश्चिमी जिले में नगर पालिका आयुक्त के आवास पर आज संदिग्ध आतंकवादियों ने एक शक्तिशाली हथगोला फेंका, हालांकि वो नहीं फट पाया। सरकारी सूत्रों ने बताया कि बाद में पुलिस ने हथगोले को निष्क्रिय कर दिया। किसी व्यक्ति या ग्रुप ने इसकी जिम्मेदारी नहीं ली है। इस बीच पुलिस कमांडो और अर्धसैनिक बलों के अलग अलग अभियान में तीन आतंकवादी पकड़े गए हैं। पुलिस के अनुसार उनके पास से आरडीएक्स सहित विस्फोटक सामग्रियां बरामद हुई है। आंध्र प्रदेश सरकार ने राज्य के हथकरघा क्षेत्र के लिए एक सौ उनहत्तर करोड़ रुपए के तत्काल पैकेज की घोषणा की है। मुख्यमंत्री किरण कुमार रेड्डी ने कल शाम हैदराबाद में कहा कि ये राशि दो तीन दिन में जारी की जाएगी। पैकेज के अंतर्गत राज्य सरकार लगभग 190 हथकरघा बुनकर सहकारी सोसाइटियों के लगभग 50 करोड़ रुपए के ऋण माफ करेगी। केंद्र ने उच्चतम न्यायालय को बताया है कि देश में अड़सठ प्रतिशत दूध भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा तय किए गए मानदंड के अनुरूप नहीं है। अदालत में पेश किए गए शपथ पत्र में सरकार ने कहा है कि प्राधिकरण द्वारा किए गए सर्वेक्षण से पता चलता है कि शहरी क्षेत्रों में अड़सठ प्रतिशत दूध निर्धारित स्तर के अनुकूल नहीं है। सर्वेक्षण के अनुसार दूध में सबसे ज्यादा पानी का अपमिश्रण किया जाता है। इसके स्तर में कमी आने की वजह यह है कि इसमें ग्लूकोज और स्किम्ड मिल्क पाउडर मिलाया जा रहा है। कुछ नमूनों में डिटर्जेंट की मिलावट भी देखी गई है।
आज पुलिस स्मृति दिवस है। इस अवसर पर गृह मंत्री सुशील कुमार शिंदे केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के शहीदों को नई दिल्ली में पुलिस मेमोरियल ग्राउंड में श्रद्धांजलि दे रहे हैं। इस अवसर पर स्मृति परेड का आयोजन भी किया जा रहा है। 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पुलिस उप महानिरीक्षक, इसे कृपया दोबारा सुन लीजिए। 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पुलिस उप महाअधीक्षक करम सिंह और 20 जवानों पर जम्मू कश्मीर के लद्दाख क्षेत्र में चीनी सेना ने हमला बोल दिया था। इस हमले में हमारे 10 जवान शहीद हो गए थे। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री डेविड कैमरून की गठबंधन सरकार द्वारा भारी घाटा कम करने के लिए खर्चों में कटौती लागू करने के विरोध में कल लंदन और अन्य शहरों में हजारों लोगों ने प्रदर्शन किया। गठबंधन सरकार ने कहा है कि अगले चार वर्षों में अधिकांश मंत्रियों के बजट में पांचवें हिस्से की कटौती होगी। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।